हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो लेक्चर में मैं आप लोगों को BIAS CLIPPER CIRCUIT के बारे में पढ़ाऊंगा। पिछले दो वीडियो लेक्चर में मैंने आप लोगों को series clipper circuit and parallel clipper circuit के बारे में पढ़ाया। Series clipper circuit and parallel clipper circuit unbiased clipper circuit है। अनबायस इसलिए उसको बोला जा रहा है क्योंकि उस क्लिपर सर्किट में जो डायोड को यूज किया गया था, डायोड को फॉरवर्ड या रिवर्स बायस करने के लिए किसी डीसी वोल्टेज सोर्स को यूज नहीं किया गया था। वहाँ पे जो डायोड फॉरवर्ड या रिवर्स हो रहा था वो according to applied AC input signal था। एसी इनपुट सिग्नल का पॉजिटिव हाफ जब मिल रहा था तो कोई डायोड फॉरवर्ड या रिवर्स हो रहा था, वैसे ही निगेटिव हाफ के केस में डायोड फॉरवर्ड या रिवर्स हो रहा था। तो जो एसी इनपुट वोल्टेज दिए वो हमारा बायसिंग वोल्टेज नहीं था, तो एसी इनपुट वोल्टेज से वो क्या हुआ था, आइदर फॉरवर्ड या रिवर्स हुआ था। उसमें भी हम लोगों ने देखा था कि डायोड को सीरीज में कभी तो कभी शंट में कनेक्ट करके हम लोग सीरीज और शंट का कॉन्फ़िगरेशन किए थे। तो वो तो कनेक्शन का पार्ट हो गया, वो अलग बात हो गया। हम लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं कि बायस क्या होता है और अनबायस कंडीशन क्या होता है। तो हम लोगों ने क्या बात किया अभी कि जो सीरीज क्लिपर सर्किट था और पैरेलल क्लिपर सर्किट था वो अनबायस क्लिपर सर्किट था। इस बात को अभी याद रखिए और अच्छे से हम एक्सप्लेन करेंगे। और आज के क्लास में जो हम लोग क्लिपर सर्किट पढ़ने जा रहे हैं इसका नाम ही है BIAS CLIPPER CIRCUIT। इसको BIAS CLIPPER CIRCUIT क्यों बोलते हैं थोड़ा सा समझिएगा, ठीक है। और इस सर्किट को पिछले दो वीडियो लेक्चर में जितना भी हम लोगों ने सर्किट को डील किया था उससे आप कंपेयर करके देख लेना, ठीक है। आप लोग के नोटबुक में तो होगा ही, तो कंपेयर करके देखना। देखो इसको बायस क्लिपर इसलिए बोला जा रहा है, सिंपल सा बात है, एक लाइन का बात है, हमेशा याद रहेगा। इसको BIAS CLIPPER CIRCUIT इसलिए बोला जा रहा है कि इस, क्योंकि इसमें जो डायोड यूज किया गया है, डायोड को फॉरवर्ड या रिवर्स बायस किया जाता है एक डीसी वोल्टेज सोर्स से। एक डीसी वोल्टेज सोर्स को यूज करके इस डायोड को आइदर फॉरवर्ड या रिवर्स किया जाता है, इसीलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, BIAS CLIPPER CIRCUIT बोलते हैं, ठीक है। इसको BIAS CLIPPER CIRCUIT इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि डीसी वोल्टेज सोर्स से इसको बायस, सॉरी फॉरवर्ड बायस या रिवर्स बायस किया जा रहा है, ठीक है। अब मैं आप लोगों से एक बात पूछ रहा हूँ, थोड़ा सा बताना मुझे, मैं बिल्कुल सुनता हूँ, ऐसा नहीं है, ठीक है। जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं वो जवाब देते हैं, मुझे पता है। इससे पहले जो हम लोग सीरीज क्लिपर सर्किट पढ़े और पैरेलल क्लिपर सर्किट पढ़े, तो क्या उस क्लिपर सर्किट्स में जो भी क्लिपर सर्किट अभी तक हम लोगों ने डील किया था, ठीक है, या किया है, तो उसमें क्या कोई डीसी वोल्टेज सोर्स यूज करके हम लोग डायोड को फॉरवर्ड या रिवर्स किए हैं क्या?
बोलो, नहीं किए हैं ना। जबकि यहाँ पे आपको क्या देखने के लिए मिल रहा है, एक डीसी वोल्टेज सोर्स भी डीसी मिल रहा है, इसीलिए इसको BIAS CLIPPER CIRCUIT बोलते हैं। और सीरीज और पैरेलल को अनबायस इसलिए बोलते हैं क्योंकि उसमें कोई भी डीसी वोल्टेज सोर्स यूज नहीं करते हैं। ये जो एसी इनपुट वोल्टेज देते हैं, इसी एसी इनपुट वोल्टेज से डायोड आइदर फॉरवर्ड बायस या रिवर्स बायस होता था और उसके अनुसार वो आउटपुट सिग्नल प्रोड्यूस करता था। बट यहाँ पे डायोड के साथ साथ एक डीसी वोल्टेज सोर्स भी यूज होगा डायोड को फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस करने के लिए। बस इतनी सी बात है। दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है, BIAS CLIPPER CIRCUIT का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इसको दम दिमाग में रख लेना है, ठीक है। BIAS CLIPPER CIRCUIT का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, उसको दिमाग में रख लेना है, ठीक है। देखो क्या है, जो अभी तक हम लोग दो, अ, क्लिपर सर्किट पढ़े, सीरीज क्लिपर सर्किट पढ़े और पैरेलल क्लिपर सर्किट पढ़े, तो उसमें जो आउटपुट सिग्नल आप लोग को देखने के लिए मिला था वो आइदर पॉजिटिव हाफ या negative half of input signal को कंप्लीटली, कंप्लीटली क्लिप ऑफ कर रहा था या रिमूव कर रहा था। जैसे मान लो पॉजिटिव क्लिपर सर्किट पढ़े थे तो पॉजिटिव क्लिपर सर्किट में हम लोग क्या पढ़ते थे, चाहे वो सीरीज का हो या शंट का हो, उससे नहीं मतलब है। तो उसमें आप लोगों को देखने के लिए मिला था कि ये जो पॉजिटिव हाफ होता है इनपुट सिग्नल का, ये कंप्लीटली रिमूव हो जाता है। या निगेटिव क्लिपर सर्किट पढ़े तो उसमें निगेटिव हाफ कंप्लीटली रिमूव हो जाता है। लेकिन जो BIAS CLIPPER CIRCUIT होता है इसमें ऐसा नहीं होता है। इसमें अगर मान लो पॉजिटिव क्लिपर सर्किट पढ़ाएंगे, पॉजिटिव, अ, BIAS CLIPPER CIRCUIT पढ़ाएंगे, तो इसमें देखने के लिए मिलेगा क्या आपको कि जो पॉजिटिव हाफ सिग्नल है आउटपुट सिग्नल का, इसमें से some portion of, uh, output signal remove होगा, some portion of complete cycle remove नहीं होगा। आप कंपेयर करके देख लो, आप पीछे का, अ, जो भी टॉपिक पढ़े हो नोटबुक होगा, आप कंपेयर करके देख लो। आउटपुट में क्या देखोगे, either positive half completely remove होता है या निगेटिव हाफ कंप्लीटली रिमूव होता है। बट यहाँ पे ऐसा देखने के लिए नहीं मिलेगा। यहाँ पे क्या देखने के लिए मिलेगा, आइदर पॉजिटिव में से some portion of, some portion of signal remove होगा या निगेटिव पार्ट ऑफ सिग्नल में से भी सम पोर्शन ऑफ सिग्नल he remove होगा, कंप्लीटली कोई हाफ साइकिल रिमूव नहीं होगा। आया बात समझ में? कंप्लीटली नहीं रिमूव होगा। क्लियर है? तो चलो थोड़ा सा देखते हैं, कुछ पॉइंट्स से हम लोग इसको पढ़ते हैं। जो जो चीज़ समझाए हैं वही चीज़ यहाँ पॉइंट में लिखा हुआ है। इसके टाइप्स को भी वन बाय वन डील करने वाले हैं। बहुत ही आसान सा टॉपिक है, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट देखो हमने क्या लिखा है, the clipper circuit in which a DC voltage source is use to bias the diode is known as bias clipper circuit. Just अभी हमने बताया, the clipper circuit in which a DC voltage source is used, a DC voltage source is used to bias the diode, ठीक है। एक डीसी वोल्टेज सोर्स यूज होगा इस डायोड को बायस करने के लिए, ठीक है, is known as bias clipper circuit. मतलब आप एक लाइन में बोल सकते हो कि कोई भी क्लिपर सर्किट जिसमें डायोड को बायस करने के लिए किसी डीसी वोल्टेज सोर्स को यूज किया जाता है, then that clipper circuit is called bias clipper circuits. ठीक है, बस इतनी सी बात है, इसको याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। A bias clipper circuit is used to remove a small portion of a small portion of a small portion of positive और negative half cycle. A small portion of positive and negative half cycle का मतलब क्या है? पोर्शन का मतलब क्या होता है? भाग होता है, कुछ हिस्सा होता है। Small portion of, small portion बोलने का मतलब क्या है? एक छोटा से हिस्से को ये क्या करता है? रिमूव करता है, either positive signal, positive half या निगेटिव हाफ के सम पोर्शन को, कुछ हिस्से को क्या करेगा? रिमूव करेगा। Completely positive half cycle, positive half cycle या निगेटिव हाफ साइकिल को नहीं रिमूव करेगा। जैसे ये यहाँ आउटपुट में देख रहे हो, जो ये डॉटेड लाइन है ऊपर का बना हुआ रेड लाइन के ऊपर, बस इतना को रिमूव करेगा। मतलब इसका जो आउटपुट सिग्नल है वो इस तरीके से है, समझ सकते हो आप। जैसे ये आप ऐसे बना लेना पहले, ठीक है, और इसमें से ये वाला पोर्शन क्या हो गया, कुछ पोर्शन को ये क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। तो ऐसा सिग्नल ये आउटपुट में प्रोड्यूस करता है। इनपुट दीजिएगा कंप्लीट साइनोसाइडल सिग्नल, आ रहा बात समझ में। तो इसमें से ये क्या करेगा कि पॉजिटिव हाफ के सम पोर्शन को, पॉजिटिव हाफ ऑफ सिग्नल के सम पोर्शन को ये क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। ठीक है, बस इतनी सी बात है, इतना बात याद रख सकते हैं आप लोग। तो यही चीज़ यहाँ पे लिखा है, a bias clipper circuit is use to remove a small portion of positive और negative half cycle of the signal voltage. Signal voltage बोलने का मतलब है इनपुट वोल्टेज। ठीक है, there are two types of bias clipper circuit. इसके भी दो टाइप्स होते हैं, positive bias clipper and negative bias clipper. याद रखना, सबके तो दो ही टाइप्स होते हैं, पॉजिटिव एंड निगेटिव। सीरीज के भी दो टाइप्स थे, पैरेलल के भी दो टाइप्स थे, यहाँ पे बायस क्लिपर के भी दो ही टाइप होंगे। वन बाई वन एक एक टाइप को अब डील करेंगे हम लोग। पहला हमने हेडिंग लगा रखा है पॉजिटिव बायस क्लिपर। देखो positive bias clipper, positive bias clipper अगर बायस वर्ड हटा दें, सिर्फ पॉजिटिव क्लिपर बोलते हैं, तो आप समझ सकते हो कि पॉजिटिव क्लिपर क्या करता है, तो positive portion of input signal को क्या करता है, रिमूव करता है। चूँकि ये बायस सिग्नल है, पॉजिटिव बायस सिग्नल है, तो इसका मतलब ये है कि some portion of positive half signal को, some portion of positive half signal को रिमूव करेगा। ठीक है, some portion of positive half signal को रिमूव करेगा। पढ़ते हैं पॉइंट। हाँ, the clipper circuit which remove a small portion of positive half cycle of input voltage V in signal. फिर से रिपीट कर देते हैं, the clipper circuit which remove a small portion of positive half cycle, a small portion of positive half cycle ठीक है, of input voltage signal. Input voltage signal के सम पोर्शन को, स्मॉल पोर्शन को ये क्या करता है, रिमूव करता है। In this clipper circuit DC voltage VDC is use to reverse bias the diode. ये भी बात मायने रखता है कि जो डीसी वोल्टेज सोर्स यूज हो रहा है वो डायोड को फॉरवर्ड बायस कर रहा है कि रिवर्स बायस कर रहा है। That is the very important part of the circuit. ठीक है, ये जो डीसी वोल्टेज सोर्स यूज किया जा रहा है, ये डीसी वोल्टेज सोर्स डायोड से कनेक्टेड होता है, तो डायोड से कनेक्टेड होगा तो आइदर इसको फॉरवर्ड बायस करेगा कि रिवर्स बायस करेगा। तो याद रखना है पॉजिटिव बायस क्लिपर में जो डीसी वोल्टेज सोर्स होगा डायोड को करेगा रिवर्स बायस। ठीक है भाई लोग, ठीक है, मेरे नहीं जिसके हो गए उसके, ठीक है। दो तरह के भाई लोग होते हैं, एक भाई बहन वाले भाई लोग होते हैं और एक रोड वाले भाई लोग होते हैं, सड़क वाले भाई लोग, ठीक है। <laughs> तो तुम लोग का जो एज है इसमें, तुम लोग का क्या मतलब समझ ही सकते हो, जवानी वाला जो एज होता है उसमें दोनों तरह का भाई होता है आदमी, ठीक है। चलो, तो ये वाला जो कॉन्सेप्ट था भाई वाला वो सब पे लागू होता है, ठीक है। चलो, बुरा नहीं मानना है ना। चलो आते हैं टॉपिक पे। अब इसका थोड़ा सर्किट देखते हैं। अब इसको ना अनबायस पैरेलल सर्किट भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये डायोड जो है लोड के साथ पैरेलली कनेक्टेड है। अनबायस नहीं, बायस पैरेलल सर्किट्स भी बोल सकते हैं। बायस पैरेलल सर्किट इसलिए बोल सकते हो कि ये बायस किया हुआ है और साथ ही साथ लोड के साथ पैरेलली कनेक्टेड है। तो बहुत सारे नामों से इन लोगों को डिनोट किया जाता है। हम बहुत सिंपल फॉर्म में लेके चले हैं, ठीक है। किसी किसी बुक्स में तो इतना गंदा टाइप से क्लासिफिकेशन दिया हुआ ना कि पढ़ने बैठोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे यार, ठीक है। अब कंफ्यूज हो जाओगे तो पढ़ोगे क्या, सिंपल सी बात है। तो मेरा जो क्लासिफिकेशन का तरीका है वो बहुत ही सिंपल है, हर कोई चाहे तो एक बारी पढ़ के याद कर सकता है। कुछ ज़्यादा फेंक रहे हैं क्या? नहीं फेंक रहे हैं, बात मान लो। अगर बुक होगा तो आप जाके देख सकते हो, ठीक है। चलो फिर आते हैं टॉपिक पे। देखो ये सर्किट में कौन कौन से कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, किनका क्या कॉम्बिनेशन है, वो तो देख के ही तुम लोग समझ गए होगे। इसमें दो रजिस्टर यूज किया गया है, एक रजिस्टर इनपुट के साथ सीरीज में कनेक्टेड होगा, दूसरा आरएल रजिस्टर होगा, लोड रजिस्टर होता है जिसके अलोंग हम लोग आउटपुट लेते हैं। ये पैरेलली कनेक्टेड होगा बायस डायोड के साथ। बायस डायोड बोलने का मतलब ये जो डायोड है इसको बायस किया हुआ है इस वीडीसी वोल्टेज सोर्स से। बस इतनी सी बात है, यही सर्किट्स है। ये एसी इनपुट सिग्नल देंगे तो ऐसा आउटपुट सिग्नल प्रोड्यूस करेगा। ये some portion of input signal को रिमूव कर देगा, some portion of positive part of input signal को रिमूव करेगा। देखो ये जो डॉटेड लाइन है ना, इसको रिमूव कर देगा ऐसे। बस आप लोगों को समझने के लिए हम बनाए थे, ऐसा आउटपुट सिग्नल आ जाएगा, ठीक है। और ये जो रेड कलर से डॉट डाले हैं ये वी डी सी को रिप्रेजेंट करता है। अब वी डी सी चाहो तो यहाँ पे भी लिख सकते हो या यहाँ पे भी लिख दिए तो कोई दिक्कत नहीं है। चलिए इसका ऑपरेशन समझाते हैं। ऑपरेशन समझना थोड़ा सा कंसंट्रेशन के साथ समझना पड़ेगा आप लोग को, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा कॉन्सेप्ट यूज होगा और बहुत कुछ खास नहीं है, बहुत ही ईजिली समझ में आ जाएगा, ठीक है। दो तीन बात है हमेशा याद रखना है।
तो इस सब का ऑपरेशन <clears throat> अपने से भी लिख सकते हो। देखो क्या होगा, ये जो डायोड है ना, अब इसको दो दो वोल्टेज मिल रहा है। इससे पहले वाला जितना भी हम लोग सर्किट डील किए हैं उसमें ये डीसी वोल्टेज सोर्स तो था नहीं, तो कोई लफड़ा नहीं था। ये एसी इनपुट वोल्टेज से ही फॉरवर्ड और रिमूव हो जाता था, पॉजिटिव हाफ निगेटिव हाफ। तो ये तो इनपुट वोल्टेज है ही, इसका भी असर पड़ेगा, इससे भी फॉरवर्ड रिवर्स होगा। साथ ही साथ ये जो डीसी वोल्टेज सोर्स यूज किए हैं इससे भी असर पड़ेगा। ये परमानेंटली इसको फॉरवर्ड या रिवर्स किए हुए रहता है। जैसे इस सर्किट में ये जो वीडीसी है इसको परमानेंटली रिवर्स बायस में रखने का काम करता है। अब देखोगे ये इसका कैथोड टर्मिनल होता है डायोड का और ये एनोड टर्मिनल होता है, इतना बात तो आप लोग को पता है। और इसके कैथोड पे ये जो डीसी वोल्टेज सोर्स है इसका पॉजिटिव टर्मिनल कनेक्टेड होता है, जिसके कारण ये हमेशा इसको ये रिवर्स बायस रखने का काम करेगा। ठीक है, अब देखो हम लोग एक एक साइकिल, जैसे पहले हम लोग जो टॉपिक पढ़े हैं बिल्कुल वही पैटर्न रखने रखेंगे पढ़ाई का अपना, और बहुत ही सिंपल तरीके से इसको पढ़ेंगे। देखो हम ऑपरेशन समझा रहे हैं, तुम लोग समझने का कोशिश करना। हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले पॉजिटिव हाफ साइकिल ले लेंगे। This is the positive half cycle, zero to pi is the positive half cycle. जब पॉजिटिव हाफ साइकिल इस सर्किट से पास होगा तो ये टर्मिनल ए मान लेंगे और इसको टर्मिनल बी मान लेंगे। यहाँ पे प्लस और यहाँ पे माइनस वोल्टेज अप्लाई होगा। ठीक है, इस प्लस माइनस के कारण आपको देखना है कि डायोड फॉरवर्ड बायस होगा कि रिवर्स बायस होगा। पहले भी ऐसे ही पढ़ा है, अभी भी वैसे ही बता रहे हैं। ये एसी इनपुट वोल्टेज है, इस, इस इसका पॉजिटिव हाफ के कारण यहाँ पे प्लस और माइनस आएगा टर्मिनल का वोल्टेज, और इसके थ्रू देखना है कि डायोड फॉरवर्ड होगा कि रिवर्स होगा। तो जो समझदार बच्चे होंगे समझ गए होंगे कि इसके एनोड पे इधर से पॉजिटिव वोल्टेज मिल रहा है और इसके कैथोड पे निगेटिव वोल्टेज मिल रहा है, तो ये क्या होगा, फॉरवर्ड बायस होगा। किसके थ्रू, we इन के थ्रू फॉरवर्ड बायस होगा। Applied AC input voltage V in के थ्रू हमेशा ये क्या होगा, सॉरी पॉजिटिव हाफ साइकिल के केस में फॉरवर्ड बायस होगा। और एक चीज़ याद रखना कि इसका वी इन का जो इनपुट वोल्टेज है ये हमेशा इस डीसी वोल्टेज से ज़्यादा होता है। ठीक है, यहाँ पे जो भी इन वोल्टेज का एम्पलीट्यूड होगा इससे डीसी वोल्टेज से हमेशा ज़्यादा होगा। ये मान लो दो वोल्ट का है तो ये दो वोल्ट से ज़्यादा होगा, तीन वोल्ट, चार वोल्ट, पाँच वोल्ट, कितना भी होगा, लेकिन दो वोल्ट से ज़्यादा होगा। अगर ये दो वोल्ट का है तो इसका मैक्सिमम एम्पलीट्यूड दो वोल्ट से ज़्यादा होगा। अभी फ़िलहाल इतना याद रखो कि किसी और का है। चलो फिर आते हैं टॉपिक पर। अब देखो तो इसके ये फॉरवर्ड होने के कारण ये ऑन होना चाहेगा, ठीक है, पॉजिटिव और निगेटिव अप्लाइड वोल्टेज के कारण, पॉजिटिव हाफ के कारण ये फॉरवर्ड होगा और फॉरवर्ड के केस में ये ऑन होना चाहेगा। लेकिन क्या ये ऑन हो जाएगा? तो ये ऑन नहीं होगा, इसलिए क्योंकि ये वी डी सी वोल्टेज इसको रिवर्स बायस किया हुआ रहेगा। क्या किया हुआ रहेगा? रिवर्स बायस किया रहेगा। कितना वोल्ट से? तो वी डी सी वोल्ट से। एक एग्जाम्पल के रूप में अभी हम आप लोग को बता रहे हैं, थोड़ा समझने का कोशिश करना। सपोज करो कि वी डी सी का वैल्यू दो वोल्ट ले लिया गया, तो ये दो वोल्ट से ये डायोड क्या रहेगा? रिवर्स बायस रहेगा। मतलब इसको रिवर्स बायस करके रखेगा। ये दो वोल्ट का वोल्टेज लगेगा और दो वोल्ट तक इसको ओपन स्विच की तरह बिहेव करेगा। यहाँ से ये जो इनपुट वोल्टेज है इसका वैल्यू हम लोग मान लेते हैं कि मैक्सिमम इसका जो एम्पलीट्यूड है ये पाँच वोल्ट है। कितना है? पाँच वोल्ट है। और जो एसी वोल्टेज होता है, सुनोगे ध्यान से, वो जीरो वोल्ट से बढ़ना स्टार्ट करता है। Zero one two three four five ऐसे बढ़ता है, zero one two three initial value से बढ़ता है, ठीक है। और ये वोल्टेज जो है इसको क्या करेगा, फॉरवर्ड वोल्टेज करना चाहेगा, लेकिन यहाँ से दो वोल्ट जो है इसको रिवर्स किया हुआ है, तो ये दो वोल्ट तक रिवर्स रहेगा। जैसे ही ये इनपुट वोल्टेज का वैल्यू दो वोल्ट से ज़्यादा होगा, ये डायोड फॉरवर्ड बायस हो जाएगा। ध्यान से सुनिएगा, डायोड क्या हो जाएगा, फॉरवर्ड बायस होगा, लेकिन दो वोल्ट तक ये डायोड रिवर्स बायस रहेगा और ये ओपन स्विच का काम करेगा, मतलब ओपन स्विच की तरह बिहेव करेगा। और जितना देर तक ओपन स्विच की तरह काम करेगा, तो आप लोग को याद होगा शंट पढ़ा चुके हैं, जब डायोड ओपन रहता है तब आउटपुट वोल्टेज मिलता है, जब डायोड ऑफ रहता है तो आउटपुट वोल्टेज मिलता है। तो हम लोगों को दो वोल्ट तक यहाँ पे आउटपुट वोल्टेज मिल जाएगा। वी डी सी का वैल्यू दो वोल्ट है, तो वी डी सी को क्या करना है, एक डॉटेड लाइन से पहले ही खींच देना है। देखो बहुत ही साधारण सा तरीका एक बताते हैं, क्या करना है, वी डी सी का, ये तो डीसी वोल्टेज सोर्स है, तो डीसी वोल्टेज का वेवफॉर्म तो बनाने आता है आप लोग को। डीसी वोल्टेज सोर्स का वेवफॉर्म क्या होता है, एक सीधी रेखा से रिप्रेजेंट किया जाता है, टाइम के साथ ये क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो ये डॉटेड लाइन खींच देना है, ये किसका है, तो वी डी सी, यानी कि ये दो वोल्ट वाला है, देखो दो वोल्ट भी लिख दिए हैं। ये वोल्टेज का वैल्यू बढ़ना स्टार्ट किया, ये इसको बढ़ के पाँच वोल्ट तक जाना है, जीरो वन टू, टू के बाद जैसे ही थोड़ा सा वोल्टेज बढ़ेगा, ये डायोड क्या हो जाएगा, फॉरवर्ड बायस हो जाएगा, और फॉरवर्ड बायस हो जाएगा तो ये ऑन स्विच हो जाएगा, और ये जब ऑन हो जाएगा तो आउटपुट वोल्टेज जीरो हो जाएगा। लेकिन दो वोल्ट तक ये ऑफ था तो दो वोल्ट तक हम लोग को आउटपुट मिलेगा। दो वोल्ट के ऊपर वाला जो वैल्यू है, दो वोल्ट से लेके अब पाँच वोल्ट तक ये आउटपुट वोल्टेज हम लोग को जीरो मिल जाएगा। फिर पाँच वोल्ट से घटते हुए दो वोल्ट के नीचे जैसे ही आएगा, फिर से ये क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा, क्योंकि ये दो वोल्ट क्या करेगा, इसको रिवर्स किया रहेगा तो फिर से ये वाला पोर्शन मिल जाएगा। यानी कि हम लोगों को दो वोल्ट तक आउटपुट वोल्टेज मिलेगा। दो वोल्ट के ऊपर के वोल्टेज के लिए आउटपुट वोल्टेज क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि दो वोल्ट के ऊपर ये क्या कर रहा है, भी इन इसको फॉरवर्ड बायस कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से ये पॉजिटिव हाफ साइकिल में output produce, positive half cycle के लिए आउटपुट प्रोड्यूस किया, और पॉजिटिव हाफ साइकिल में हम लोग को some portion of output signal मिल गया और सम पोर्शन ऑफ सिग्नल्स को ये क्या कर दिया, रिमूव भी कर दिया। अब देखो पाई के बाद क्या होगा, साइकिल चेंज होगा, पाई से टू पाई वाला कहानी चलो स्टार्ट करते हैं। जब पाई से टू पाई का टाइम आएगा तो ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। टर्मिनल का ए और बी पॉइंट का पोलरिटी चेंज हो जाएगा, माइनस और प्लस, और इस माइनस प्लस के कारण डायोड को देख लेना है, डायोड फॉरवर्ड बायस होगा कि रिवर्स बायस होगा। तो ऑब्वियसली एनोड पे निगेटिव वोल्टेज आ रहा है और कैथोड पे पॉजिटिव वोल्टेज आ रहा है, तो ये डायोड क्या हो जाएगा, रिवर्स बायस होगा। किसके थ्रू, we in voltage के थ्रू, और साथ ही साथ इस वी डी सी के थ्रू तो ये ऑलवेज रिवर्स बायस है।
वीडीसी तो रिवर्स बायस करके रखा ही था, साथ ही साथ इसके थ्रू भी रिवर्स होगा। तो ये पूरे के पूरे साइकिल के लिए निगेटिव, कंप्लीट निगेटिव साइकिल के लिए ये ओपन स्विच की तरह काम करेगा। और जब ये ओपन स्विच की तरह काम करेगा तो पैरेलल में जब डायोड कनेक्टेड रहता है और ओपन की तरह काम करता है तो आउटपुट वोल्टेज मिलता है। तो यहाँ पे हम लोग को कंप्लीट साइकिल के लिए आउटपुट वोल्टेज मिल जाएगा। कहाँ से कहाँ तक? तो पाई से टू पाई तक। निगेटिव हाफ साइकिल के लिए हम लोग को कंप्लीट आउटपुट मिलेगा। फिर पॉजिटिव हाफ साइकिल में फिर से ये पॉजिटिव हाफ साइकिल में वोल्टेज राइज करना स्टार्ट करेगा, one volt, two volt, three volt. Two volt तक तो इसको रिवर्स बायस करके रखेगा वीडीसी। तो टू वोल्ट तक क्या करेगा, इसको ओपन रखेगा, तो टू वोल्ट तक हम लोगों को आउटपुट मिल जाएगा, वीडीसी वोल्टेज तक आउटपुट मिल जाएगा। उसके बाद आउटपुट वोल्टेज का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और फिर इस तरीके से हम लोगों को आउटपुट मिल जाएगा। फिर निगेटिव हाफ साइकिल के लिए सेम कहानी रिपीट होगा। देखो ये सबसे ईजीएस्ट मेथड था अभी जो हम बताए, जिस मेथड से आपको एक्सप्लेन किए, this is the easiest method. बहुत सारा मेथड से इसको पढ़ाया जाता है, लेकिन हमको लगता है ये सीधा सीधा मेथड है, ठीक है, उतना आप लोगों को कॉन्सेप्ट पता है तो ऐसे भी समझा जा सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको यही करना होता है कि यहाँ पे, और ये देख लेना, ये पॉजिटिव निगेटिव का भी लोचा रहता है, ऊपर पॉजिटिव है नीचे है, यानी कि ये ये ऊपर लाइन ड्रॉ होगा, ठीक है। अच्छा आगे कोई मिलेगा तो हम अभी बहुत सारा एक्सपेरिमेंट करना बाकी है यार, सर्किट के साथ अभी आप लोगों को खेलना सिखाएंगे, बहुत सारा सर्किट पढ़ाएंगे, तुम सोच भी नहीं सकते हो, ठीक है। अभी टॉपिक ख़त्म करने दो, उसके बाद बहुत सारा जो, अ, जेई लेवल्स पे क्वेश्चन पूछा जाता है वो सारा चीज़ भी अभी आप लोगों को करवाएंगे। तो चलो इसका ऑपरेशन देख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि ये सेमेस्टर एग्जाम्स में ऐसे पूछा जाएगा। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा, नहीं आया होगा तो वीडियो को रिप्ले करना, बीस चालीस बार पचास बार देखते रहो, है ना। <laughs> जिसको समझ में आना होगा एक से दो बार समझ में आ जाएगा, ठीक है, और जिसको नहीं समझ में आना होगा ना कभी नहीं समझ में आएगा, क्लियर। लेकिन ऐसा कोई चीज़ नहीं है दुनिया का जिसको समझा नहीं जा सके, उसके लिए थोड़ा सा कंसंट्रेशन का ज़रूरत है, इत्मीनान से, और थोड़ा सा अपने से भी मेहनत करना, ठीक है। मेरे पढ़ाने से क्या होता है, मेहनत तो जितना आप करोगे उतना सीखोगे। देखो फर्स्ट पॉइंट क्या लिखा है, when the input voltage V in is positive, when the input voltage V in is positive, ये input voltage V in positive है हमारा, पॉजिटिव हाफ साइकिल के बारे में बोला जा रहा है, but does not exceed DC voltage V D C. ये पॉजिटिव है लेकिन वी डी सी से एक्सीड नहीं कर रहा, मतलब ये वी डी सी जो वोल्टेज एक्सीड का मतलब क्या, ज़्यादा नहीं, ठीक है, उससे अगर ज़्यादा नहीं है तो diode D remains reverse bias. कहने का मतलब क्या है, जो इनपुट वोल्टेज है, ठीक है, उससे ये डायोड क्या होगा, फॉरवर्ड बायस होगा। फिर से हम पढ़ के बताते हैं, when the input voltage V in is positive, कहा, कहा जा रहा है कि input voltage V in positive होगा, but does not exceed DC voltage V D C.
ये पॉजिटिव है लेकिन वी डी सी से एक्सीड नहीं किया, मतलब ज़्यादा नहीं है। Diode D remains reverse bias, उतना देर तक डायोड जो है रिवर्स बायस रहेगा। कितना देर तक? जितना देर तक हमारा V in V D C से छोटा रहेगा या इक्वल रहेगा, मतलब इससे बड़ा नहीं होना चाहिए। तो जितना देर तक ये वी इन हमारा, ऐसे समझो ना, जितना देर तक वी इन हमारा वी डी सी से कम रहेगा, V in less than V D C रहेगा, उतना देर तक डायोड क्या रहेगा, ऑफ रहेगा, और उतना देर तक हम लोग को आउटपुट मिलते रहेगा। ठीक है, बस इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है, diode D remains reverse bias. In this case most of the input voltage appear across the output. इस केस में most of the input voltage appear across the output का मतलब यही है कि आउटपुट में हम लोगों को कुछ सिग्नल मिल जाएगा इनपुट का। अब देखो, अब कहानी चेंज होगा, अब निगेटिव हाफ साइकिल के लिए। When the input voltage V in is negative, when the input voltage V in is negative, input voltage negative हो गया, the diode D is reverse bias. जो डायोड डी है इससे क्या होगा, रिवर्स बायस होगा, क्योंकि ये माइनस प्लस हो जाता है। ठीक है, reverse bias and behave as a open switch, और ये एक ओपन स्विच की तरह काम करेगा क्योंकि ये माइनस प्लस से रिवर्स हो रहा है। In this case entire negative half cycle appear across the load. इस केस में entire negative half cycle of input signal appear होगा आउटपुट में। देख लो भाई, अपीयर है ना। The value of resistance R should be much smaller than load resistance R L. यहाँ पे जो आर का वैल्यू है आर एल से बहुत ही कम होना चाहिए, नहीं तो कुछ वोल्टेज ये ड्रॉप कर देगा। तो हम लोगों को यहाँ पे जो एम्पलीट्यूड मिल रहा है, ये एम्पलीट्यूड इस इनपुट सिग्नल के एम्पलीट्यूड के बराबर मिल रहा है। तो उसके लिए आपको मानना पड़ेगा कि आर का वैल्यू आर एल से कम है, बहुत ही कम है, कि हुई यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा तो फिर बराबर नहीं होगा। तो ये कंडीशन अप्लाई है, should be much smaller than load resistance R L, so that in negative half cycle is is output voltage is equal to input voltage. तो बोला जा रहा है कि इस केस में जो हमारा आउटपुट वोल्टेज होगा इनपुट वोल्टेज के बराबर होगा, that is V out equal to V in. ठीक है, तो ये I think कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो इसको फटाफट लिख लीजिए, उसके बाद फिर हम लोग जो सेकेंड टाइप होता है उसको भी अभी डील करेंगे। तो नेक्स्ट अब हम लोग देखेंगे निगेटिव बायस क्लिपर को। Negative bias clipper positive bias clipper circuit का जस्ट अपोजिट होगा। पॉजिटिव बायस क्लिपर सर्किट क्या किया था, small portion of positive half cycle को रिमूव किया था, और निगेटिव बायस क्लिपर क्या करेगा, small portion of negative half cycle को रिमूव करता है। स्मॉल पोर्शन, बहुत ही छोटे से पोर्शन को ये क्या करेगा, रिमूव करेगा, या बोल सकते हो कि जितना डिजायर्ड होगा। ये तो डीसी वोल्टेज पे डिपेंड करेगा कि कितना वोल्टेज को रिमूव करना है। ठीक है, एज पर रिक्वायरमेंट हम लोग जो जितना सिग्नल रिमूव करना होता है उसके अनुसार हम लोग वोल्टेज यहाँ पे अप्लाई करते हैं और सिग्नल को क्या करते हैं, रिमूव कर लेते हैं। वो हमारे रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है। क्लियर है? चलो पहला पॉइंट पढ़ते हैं। The clipper circuit which remove a small portion of negative half cycle of input voltage signal. बोला जा रहा है कि एक clipper circuit which remove a small portion of negative half cycle of input voltage signal. ये negative half cycle of input voltage signal complete cycle का है। इसमें से सम पोर्शन को देखोगे रेड लाइन के नीचे ये वाला जो पार्ट है ना, इसको रिमूव कर देगा ये। ठीक है, तो वैसे सर्किट्स को हम लोग क्या बोलेंगे, निगेटिव बायस क्लिपर बोलेंगे। सारे साइकिल में हर एक negative signals, negative half cycle जो होगा उसमें देखोगे स्मॉल पोर्शन ऑफ सिग्नल क्या किया हुआ रहेगा, रिमूव किया हुआ रहेगा। ठीक है, अगला पॉइंट क्या है, in this clipper circuit DC voltage VDC is use use to reverse bias the diode. यहाँ पे भी ये बात कॉमन है, जो पिछला टॉपिक हम लोग पढ़े थे पॉजिटिव बायस क्लिपर, वहाँ पे भी हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि जो डीसी वोल्टेज सोर्स होता है वीडीसी, डायोड को रिवर्स बायस करता है। यहाँ पे भी जो डीसी वोल्टेज सोर्स है डायोड को रिवर्स बायस कर रहा है। देखो कनेक्शन दोनों का चेंज है, डायोड का और ये डीसी का कनेक्शन जो है, ये अलग बात है कि दोनों में डायोड क्या हो रहा था, इस वी डी सी के कारण रिवर्स बायस हो रहा था, लेकिन अगर सर्किट को कंपेयर करोगे तो उसमें ये जो डायोड है उल्टा लगा हुआ था, अभी ऐसे लग गया, ठीक है, जस्ट अपोजिट लग गया। और ये डायोड का डायोड का डीसी के साथ भी कनेक्शन अभी चेंज हो गया है, तो आप कंपेयर करके देख लेना। लेकिन इसमें इसमें भी ये जो डायोड है वीडीसी से क्या हो रहा है, रिवर्स बायस हो रहा है। तो ये कुछ पॉइंट था, चलो ये सब याद रखने का चीज़ है। अब हम लोग थोड़ा सा इसके ऑपरेशन की बात करते हैं। वो ऑपरेशन भी बहुत ही आसान है, बिल्कुल वैसा ही ऑपरेशन होगा जैसा आप लोगों ने पॉजिटिव बायस क्लिपर पढ़ा था। ठीक है, हम पॉइंट को ऊपर नीचे कर दिए हैं, कुछ नहीं किया, आप कंपेयर करके देख लेना। और पॉजिटिव हाफ साइकिल के जगह पे निगेटिव हाफ साइकिल लिख दिए हैं और निगेटिव के जगह पे पॉजिटिव कर दिए हैं। जो पॉइंट टू था उसको पॉइंट वन में लेके आ गए हैं और जो पॉइंट वन था उसको पॉइंट टू में लेके चले गए हैं। बस इतना सा हम किए हैं क्योंकि कहानी थोड़ा सा चेंज है। देखो क्या होगा, थोड़ा सा समझोगे। सबसे पहले पॉजिटिव हाफ साइकिल ले लेंगे। तो पॉजिटिव हाफ साइकिल के केस में यहाँ पे ये बी मान लेते हैं, यहाँ पे प्लस और ये माइनस हो जाएगा। देखो इस पॉजिटिव हाफ साइकिल के केस में प्लस और माइनस वोल्टेज के कारण ये डायोड डी क्या हो रहा है, रिवर्स बायस होगा, क्योंकि डायोड डी का ये कैथोड टर्मिनल होता है, ये एनोड टर्मिनल होता है। कैथोड पे पॉजिटिव वोल्टेज और एनोड पे पॉजिटिव वोल्टेज, तो इस भी इन वोल्टेज से ये रिवर्स बायस हो रहा है। साथ ही साथ ये जो वी डी सी है, इस वी डी सी से भी ये डायोड क्या हो रहा है, रिवर्स बायस हो रहा है। दोनों केस में मतलब दोनों वोल्टेज से ये रिवर्स बायस ही हो रहा है, यानी कि ये completely entire cycle of positive half cycle, मतलब पूरे साइकिल के लिए ये डायोड रिवर्स बायस रहेगा, ओपन स्विच की तरह काम करेगा। और पैरेलल में जब डायोड ओपन काम करता है तो हम लोग को आउटपुट मिलता है, तो हम लोगों को कंप्लीट इनपुट सिग्नल के लिए आउटपुट सिग्नल मिल जाएगा। यहाँ पे जो आउटपुट सिग्नल का एम्पलीट्यूड होगा, वी एम जो होगा, इनपुट सिग्नल के वीएम के बराबर होगा। अगर इसका वीएम का वैल्यू 10 वोल्ट है तो इसके भी वीएम का वैल्यू कितना होगा, 10 वोल्ट होगा। चलिए ये सब अब बताने का टाइम गया। तो यही चीज़ ये फर्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ, when the input voltage V in is positive, when input voltage V in is positive the diode D is reverse bias. Diode D क्या होगा, रिवर्स बायस होगा and behave as a open switch, और ये ओपन स्विच की तरह काम करेगा। In this case entire positive half cycle appear across the load. इस केस में इंटायर हाफ साइकिल लोड के अक्रॉस अपीयर हो जाएगा, यानी कि आउटपुट मिल जाएगा। अब निगेटिव हाफ साइकिल के लिए केस डील करेंगे। ये हमारा निगेटिव हाफ साइकिल है पाई से लेके टू पाई तक। यहाँ का टर्मिनल का पोलरिटी सबसे पहले चेंज हो जाएगा, माइनस प्लस। इस माइनस प्लस के कारण डायोड को देखना है कि फॉरवर्ड बायस हो रहा है कि रिवर्स। ऑब्वियसली ये डायोड क्या होगा, रिवर्स बायस, क्योंकि इसके कैथोड पे निगेटिव वोल्टेज मिल रहा है, एनोड पे पॉजिटिव वोल्टेज मिल रहा है। तो इस भी इन के कारण ये फॉरवर्ड बायस होना होगा, लेकिन वी डी सी इसको हमेशा क्या करेगा, रिवर्स बायस करके रखेगा। तो जितना वोल्ट तक इसको रिवर्स बायस करके रखेगा उतना वोल्ट तक ये ओपन स्विच की तरह काम करेगा, आउटपुट देते रहेगा। जैसे ही भी इन का वैल्यू वी डी सी से बड़ा हो जाएगा, भी इन का वैल्यू वी डी सी से बड़ा हो जाएगा, we not का वैल्यू जीरो हो जाएगा, क्योंकि डायोड क्या हो जाएगा, क्लोज स्विच का काम करेगा। ठीक है, बस इतनी सी बात है जो कि पहले भी हम आप लोग को समझा चुके हैं। मान लो वी डी सी का वैल्यू दो वोल्ट है तो दो वोल्ट तक ये रिवर्स बायस करके रखेगा। भी इन का वैल्यू जीरो वोल्ट से बढ़ना स्टार्ट करेगा, zero one two, two volt तक इसको ओपन करके रखेगा। जैसा ही दो वोल्ट से बड़ा होगा ये रिवर्स हो जाएगा, दो वोल्ट तक आउटपुट यहाँ पे मिलेगा। ये दो वोल्ट मान लो, मान लेते हैं, या दो वोल्ट मत मानो, वी डी सी सिंपली लिख लो। और वी डी सी का ये डॉटेड लाइन से बनाएंगे क्योंकि ये डीसी वोल्टेज है तो ये लाइन बनेगा। तो इस तरीके से इसका जो आउटपुट सिग्नल आएगा, देखोगे पूरा कंप्लीट साइकिल नहीं आएगा, इतना ही आएगा। ठीक है, तो I think कि आप लोग को समझ में आ गया होगा। आप लोग डायोड अगर अच्छे से पढ़े होंगे, ऑब्वियसली अगर हम पढ़ाए होंगे तो आप लोग को ज़रूर वहाँ पे बताए होंगे। डायोड जो होता है, थोड़ा सा यहाँ पे समझोगे, ये एनोड होता है, ये इसका कैथोड होता है। अगर एक ही डायोड पे दो दो तरह का वोल्टेज लगे, इधर से मान लो फॉरवर्ड वोल्टेज हम अप्लाई कर दिए, ठीक है, ये फॉरवर्ड वोल्टेज अप्लाई कर दिए कितना, पाँच वोल्ट, और इधर से हम अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन ये हाँ इधर से मान लो फॉरवर्ड वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं दो वोल्ट, रिवर्स वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं। ठीक है, देखो फिर से थोड़ा सा अच्छे से बना देते हैं। ये वाला केस ले लिए, यहाँ पे दो वोल्ट, अब इस केस में ये डायोड ऑन स्विच की तरह काम करेगा कि ऑफ स्विच की तरह काम करेगा। ये देखो, ये जो पाँच वोल्ट का वोल्टेज है ये डायोड को फॉरवर्ड बायस कर रहा है और दो वोल्ट का इसको रिवर्स बायस कर रहा है, तो ये वोल्टेज का वैल्यू ज़्यादा है तो ये फॉरवर्ड हो जाएगा, ठीक है। दूसरा केस ले लेते हैं ऐसा, देखो ये ऐसा केस ले लेते हैं, यहाँ पे डायोड लगा हुआ है माइनस प्लस, ये कितना भी वोल्ट का हो, ये पाँच वोल्ट का है, ये दो वोल्ट का, तो ये दोनों वोल्टेज से क्या हो रहा है, ये फॉरवर्ड ही हो रहा है, तो दोनों से ये क्या होगा, ऑन होगा। लेकिन यहाँ पे क्या कहानी है, यहाँ पे एक एसी इनपुट वोल्टेज है, एक डीसी है। एसी इनपुट वोल्टेज जीरो से बढ़ना स्टार्ट करता है, तो वो थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा कि जीरो से बढ़ना स्टार्ट कर रहा है तो डीसी से जैसा ही जीरो से बढ़ के वन टू टू के ऊपर जैसे जाएगा तो ये फॉरवर्ड या रिवर्स करेगा। तो बहुत ज़्यादा इसमें दिमाग लगाने का चीज़ नहीं है, अगर डायोड का बेसिक चीज़ पता होगा तो आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो चलो इसको अच्छे से पढ़ लेना। ये जब भी क्वेश्चन पूछा जाएगा ना तो आपसे BIAS CLIPPER CIRCUIT के बारे में पूछा जाएगा, तो पूरा BIAS CLIPPER CIRCUIT को एक्सप्लेन करना होगा। BIAS CLIPPER CIRCUIT के जो दोनों टाइप्स होते हैं दोनों को लिखना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इतना लिख दीजिएगा BIAS CLIPPER CIRCUIT के बारे में पूछा तो मार्क्स मिल जाएगा, नहीं, आपको पूरा लिखना पड़ेगा। इसीलिए थोड़ा सा ऑपरेशन को हम शॉर्ट में ही लिखें, क्योंकि पॉजिटिव बायस क्लिपर और negative bias clipper अगर ओवरऑल देखा जाए, दोनों को मिला दिया जाए तो एक बड़ा सा टॉपिक बन जाता है। इतना अगर लिखते हो एग्जाम में तो फुल मार्क्स मिल जाता है। तो ये बहुत ही ईजी टॉपिक है। चलो यहाँ पे ये क्लिपर ख़त्म हो गया। नेक्स्ट जो होता है कॉम्बिनेशनल क्लिपर होता है, ठीक है, उसको भी हम यहीं पे पढ़ा देंगे, उसके बाद फिर क्लैम्पर पढ़ाएंगे, ठीक है। तो अगले वीडियो लेक्चर में मिलते हैं। Thank you.